उसके मन में है, राम उसके मन में।
Thank you.
धन्यवाद सर।
Shrimati Sumitra Balmik.
माननीय सभापति महोदय, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आपने मुझे प्रभु ना, राम नाम के वर्णन पर बोलने का अवसर दिया। महोदय, भगवान महर्षि वाल्मीकि ने भरी राज्यसभा में प्रभु राम से कहा, हे राम, मैं ब्रह्मा का दसवां पुत्र, प्रचेता का पुत्र वाल्मीकि हूँ। सत्य कहता हूँ, यह दोनों पुत्र लव और कुश आपके पुत्र हैं। अस्त्र और शस्त्र से मैंने इन्हें पूर्ण कर आपको सौंपता हूँ। आपने जो आदर्श संसार को दिया है वह अनंत काल तक पृथ्वी पर रहेगा और आपकी कीर्ति पताका लहराती रहेगी। महोदय, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह बात सत्य साबित कर दी। मोदी जी के आचार, विचार और व्यवहार में यह बात झलकती है। उनके लिए दो पंक्ति बोलना चाहती हूँ कि मानवता के पथ पर चलते रहना, गरल रस, यानी जो वाक्य के यहाँ जहर मिलते हैं वो पीकर, गरल यानी जहर, गरल रस पीकर आगे बढ़ते रहना, बस चलते रहना, चलते रहना। महोदय, मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जब बॉलीवुड संगीतकार गीतकार रविंद्र जैन ने 1980 में के दशक में एक गीत गाया था, सवा रुपया दे दे रे भैया, सवा रुपया दे दे रे भैया, राम शिला के नाम का, राम के घर लग जाएगा पत्थर तेरे नाम का। यह बहुत ही शानदार शब्दावली उन्होंने गाई थी। तब उन्होंने शायद ये कल्पना ही ना की होगी कि 40 वर्ष बाद राम मंदिर का निर्माण हो, होगा और हम सब मिलकर हिंदुस्तान वा, वासी अपने अपने घरों में हर वर्ग के आयु के, हर वर्ग के समाज के एक होकर इस राम मंदिर के अवसर पर उत्सव मनाएंगे। महोदय, मैं कहना चाहती हूँ कि जो लोग सत्ता में रहते हुए राम के नाम को नकार रहे थे, सुप्रीम कोर्ट में आवेदन प्रस्तुत कर रहे थे कि राम तो एक काल्पनिक कहानी है, राम सेतु भी नहीं है। मैं कहना चाहती हूँ कि देखो समय का चक्र कैसा बदलता है। बोलने वाले आज किम कर्तव्य विमूढ़ हैं। महोदय, मैं लास्ट में अटल जी की दो पंक्तियाँ कहना चाहती हूँ।
कि दुनिया का इतिहास पूछता, रोम कहाँ यूनान कहाँ, घर घर में शुभ अग्नि अग्नि जलाता, वह उन्नत ईरान कहाँ। दीप बुझे पश्चिम गगन के, व्याप्त हुआ बरबर अंधियारा, किंतु चीर कर तम की छाती चमक उठा हिंदुस्तान हमारा। महोदय धन्यवाद।
श्री।